ये पता कौन थे गाड़ी अमें फूटरी में दिखी ये जाती हूँ जीवल वाली साइड बंदों का चैरा कुछ अर्फ पीछें से गाड़े पीछे से हमने कैमरे में देखे हैं कैमरे में के हैं, हमने की टाउन आल से इधर से कैमरे निकाले हमने ने तो गुजनगर मोड पे उसकी दुकान है, परफेक्ट कारवियार में निकाले हैं, हमने लोगों से हमने मज़द लेके हमने निकाले हैं अभी हम मौजूद हैं गुजनगर के लाके में और यह मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि यहां का पुली स्टेशन है और इसके एक से डेड़ किलो मिटर के बीच यहां पर गाड़ी की चोरी हुई है अब भी आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि कितनी गाड़ी यहां पर लगी हैं मैं आप लोगों को बता दूँ कि आप लोगों की गाड़ी जो हैं बिल्कुल भी सेफ नहीं रही जमू में अखिर क्या पूरा मामला हुआ यहां पर हमारे साथ कुछ लोग हैं जिनकी गाड़ी चोरी हुई हम आपको बताते हैं जी सर क्या नाम है मेरा नाम है खामिल मलिक क्या हुआ आज कैसे गाड़ी चोरी हुई मैं आया था गुजियन नगर जेके बैंक में मैं कोई 20 मिन्ट मुझे बैंक में लगे जब मैं वापस गया तो मेरी गाड़ी वहां पे नहीं थी कौन सी गाड़ी थी आप बी-म-डब्लियो नंबर आप बता सकते हैं गाड़ी का जेके-01-AM-0444 तो यह आप गाड़ी चला रहे थे यह कितने कितने बजे की टाइम की बात है दिन द्याड़े मतलब गाड़ी यहां से जो है चोरी होगी मेरे समान काफी था मेरा लगेज़ था उसमें मेरा पर्ष था मुबाइल था कैश था डाकूमेट्स 15-20 गाड़ी के डाकूमेंट्स थे उसमें और कितना कैश आपका अंदाजे से होगा पचास के आसपास के आसपास और कुछ आपकी ऐसी कीमती चीज जो है चेक बूक मेरी कुछ चाहिए यह साइन की हुई चेक बूक आपकी उसमें थी आप मुझे बताईए कि कल जो है कल इलेक्शन है जमू में तो आज आपकी गाड़ी चोरी होगी तो अगर खुदा नखास तको यह ऐसी वारदात होती तो आपने क्या कंप्लेंट यहां पे दर्चकरानी कोशिश की सर में ड़ी ओकि में गया था उनोंने खाली वहाँ पे अपनी नोटबुक में लिखा है वही तक ह्याक आपकी अपक्लिकेशन उनों olm इख घक अप एर कि प्रसमें कोई अभी तक च। उन्होंने मतलब रिसीव नहीं की आपकी अपक्लिकेशन रिसीव की उन्हों कुछ नहीं दिया कुछ भी नहीं दिया तो क्या का उन्होंने मतलब को देखती है अभी सर्व नहीं है सर जब आएंगे तो उसके बाद हमका अपनी कारव ही तो यह आप जनाब देख सकते हैं कि कल जो है एक तारिक है और जमू में इलेक्शन है इलेक्शन के होते हुए आज दिन के 12 बजे जो है गुजरनगर जेके बेंक के बाहर से एक गाड़ी चोरी होती है जो कि BMW गाड़ी थी रेड कलर की और जिसका गाड़ी का नंबर था जेके 01 AM 0444 जितने भी यह वीडियो इस वकद देख रहे हैं मैं गुजारिश करूंगा सब से कि यह लोग बहुत परिशान है गाड़ी को लेकर क्योंकि आपको पता है कि कल इलेक्शन है और कुछ भी अगर ऐसी वारदात हो जाती है जिनके वज़े से इनको प्रॉब्लम हो सकती है तो इन लोगों की आप मदद कर सकते हैं कि गाड़ी अगर आप लोगों को कहीं भी अब दिखे तो आप जो है वीडियो में कमेंट करके हमें कॉंटैक्ट कर सकते हैं और अम इनका भी नंबर जो है मतलब यह जनाब कि पुलीस का काम भी आजकल जो हैं लोग कर रहे है आप यह देख सकते हैं जो काम पुलिस का है जो काम जो लोग यहां पे पुलीस स्टेशन में बैठे होते हैं लोगों की सेफटी के लिए वो काम भी अब पर जब आपको खुद ही करना पड़ रहा है क्योंकि चोरी की वारदाते हैं आजकल इतनी हो रही है चाया बठिंडी के बात करें गुजनगर की बात करें पूरे जम्मु शहर की अगर आप बात करें हर जगा जो है चोरी पर चोरी हो रही है तो और सर आपने जो उनकी कुछ करने कोशिष की कौन लोग हो सकते हैं क्या गाड़ी का नहीं यह पता कौन थे मर्गड़ी हमें फूटरी में दिखी जाती हुई जीवल वाली साइड हम जीवल वाली साहीड अब इस बंदों का चेहरा कुछिए कमरे में देखे हैं कमरे में के में टॉंड में टौन से देख कि यह जना हो है और दाब में कंच में तो कुछ शका रिपसका है कि वी तो किसी पर रड़ के निंगी यूई काम कहा क्या है जस्कान शक्ताए आद्यां रॉल की दिसके रखने हैं को यूछ एप वाई जाता है तो अचेज विधा योटाइगाट कि सहते हैं मैं एक चीज से मैं जी मैं एक चीज आप से पूछना चाहता हूं कि बारां बजे की गाड़ी चोरी हुई है तो बारां बजे से अगर आपने ये पुलीस को कम्पलेंट की होती है या फुटेज वो भी आपकी मदद करते हैं सर में तो उसी टाइम साड़े बारां के आसफास थाने में गया था ए चोकी है उन्होंने तो कोई वहां पे थाने कोई उन्हें बोले हैं आज तो कोई मिल नहीं सकता आप खुड ट्राइए कर लो जितना मारसे हुआ उत्राम ने किया तो क्या अब क्या गुजारिश रही गी आपकी और क्या अब यही गुजारिश है कि हमारी हेल्प की जाए तो गाड़ी में मेरा बहुत समान जय मैं रोज और आप परेशान भी लग रहे हैं क्योंकि कल एलेक्शन है और आप आपके कोछ एलेक्शन है और उपर से जितना भी डाकुमेंट है सब में काम के डाकुमेंट्स हैं उसमें ठीक है कोई गलत यूज करेगा और आपकी चेक बुक उसमें आइडीज है बैन कार्ड है ड्राइवि लाइसेंस है एटियम पांच है है उसके बाद चेक बुक्स कुछ चेक में स इलेक्शन है अगर उपर नीचे कुछ भी हो जाता है तो इन लोगों की क्या गलती है कि ये लोग जो है उस घेरे में जो है फच सकते हैं क्योंकि एट लीस्ट इनको एप्लिकेशन जो है एकसेप्ट करनी चाहिए थी इनकी सुनवाई लेनी चाहिए थी लेकिन वह भी तक तो मैं यही गुजारिश करूँगा पुलिस टेशन के यहां के जो चोकी अफसर है उनसे भी कि इनका मामला जो है प्रियार्टी पे किया जाए क्योंकि आप लोगों को ये पता है कि कल वोटिंग का डे है और जमू में सबसे बड़ी बात यह है कि चोरियां जो बहुत इस कॉंटेक्ट करने की कोशिश करें